आधुनिक हिंदी साहित्य में समालोचना ग्रंथों की रचना द्विवेदी युग से प्रारंभ हो गई थी, लेकिन आलोचना साहित्य को सम्यक आकार देने का श्रेय आचार्य रामचंद्र शुक्ल को है। आचार्य शुक्ल और श्याम सुंदर दास की बौद्धिक छाया में रहकर जिन छात्रों ने काशी हिंदू विश्वविद्यालय में हिंदी साहित्य का अध्ययन किया और आगे चलकर प्रभावशाली आलोचक बने, आचार्य Nand dulare Vaajpeyee उनमें से एक हैं। शुक्लोत्तर युग के समीक्षकों में वे शीर्ष स्थान पर हैं। आचार्य शुक्ल के सच्चे उत्तराधिकारी के रूप में उन्होंने शुक्ल जी की समीक्षा पद्धति को विकसित किया, लेकिन परंपरा से प्राप्त समीक्षा के मानदंडों को वाजपेयी जी ने अपनी समीक्षा पद्धति की रूढ़ी नहीं बनने दिया। उनकी प्रवृत्ति स्वतंत्र थी, आधुनिक थी, अतः शुक्ल जी की मर्यादावादी मान्यताओं से वे बंध नहीं सकते थे। अपने मौलिक दृष्टिकोण, नव्यतर समीक्षात्मक प्रतिमान, गंभीर एवं संवेदनापरक चिंतन के धरातल पर बदलते युग की नब्ज पहचानते हुए उन्होंने व्यवहारिक मार्मिक व्याख्या प्रस्तुत कर हिंदी समीक्षा को नए मानदंड प्रदान किए। उन्हें प्रायः छायावादी, स्वच्छंदतावादी, सौष्ठववादी, अध्यात्मवादी समीक्षक की श्रेणी में रखा गया। आचार्य वाजपेयी को समीक्षक रूप में जानने से पहले आवश्यक है कि हम उनके व्यक्ति रूप से परिचित हो लें। Nand dulare Vaajpeyee का जन्म सन 1906 ईस्वी विक्रम संवत उन्नीस को उन्नाव जिले के ग्राम मगरैल में भाद्रपद अमावस्या को कान्यकुब्ज कुल में हुआ। उनके पिता हिंदी के अच्छे जानकार थे, अतः हिंदी के प्रति रुझान उन्हें रक्त से प्राप्त हुआ। उनकी उच्च शिक्षा काशी हिंदू विश्वविद्यालय में हुई। उन्होंने सन उन्नीस सौ उनतीस में हिंदी में एमए सर्वप्रथम स्थान प्राप्त कर उत्तीर्ण किया। बाबू श्याम सुंदर दास उनके गुरु थे और उन्हीं से प्रेरणा पाकर वे हिंदी साहित्य के अनुसंधान कार्य में पूरी लगन से जुट गए। सन 1932 ईस्वी में प्रयाग में हिंदी के प्रसिद्ध दैनिक पत्र भारत का संपादन कार्य किया। भारत में प्रकाशित उनके लेखों ने जिस तेजस्विता, पैनी दृष्टि एवं प्रखर विश्लेषण क्षमता का परिचय दिया, क्रमशः वह संतुलित लेखन में विकसित होता गया और वे स्वच्छंद, सौष्ठववादी, वैचारिक दृष्टि से धनी आलोचकों की गिनती में आ गए।
कुछ समय बाद भारत के व्यवस्थापकों से सैद्धांतिक मतभेद के कारण वे उसे छोड़ प्रयाग से पुनः काशी लौट आए। यहाँ उन्होंने काशी नागरी प्रचारणी सभा के अंतर्गत सूरसागर का संपादन किया, जो 1936 ईस्वी में पूर्ण हुआ। तत्पश्चात सन 1937 में गीता प्रेस गोरखपुर के अंतर्गत रामचरितमानस का संपादन कार्य प्रारंभ किया, लेकिन गीता प्रेस की नीति और कार्य पद्धति से त्रस्त होकर दो वर्ष के कार्य उपरांत वे पुनः प्रयाग लौट आए। सन 1941 से 1947 तक वे काशी हिंदू विश्वविद्यालय के हिंदी विभाग के विभागाध्यक्ष के पद पर कार्यरत रहे। सन 1947 में सागर विश्वविद्यालय में हिंदी विभाग के अध्यक्ष के रूप में अपनी सेवाएं दी। सन 1965 में विक्रम विश्वविद्यालय उज्जैन के कुलपति का पदभार संभाला। निरंतर कार्यरत रहते हुए उनकी मृत्यु 21 अगस्त 1967 को हुई। वाजपेयी जी का रचना संसार। वाजपेयी जी की प्रायः सभी रचनाएं समय-समय पर उनके लिखे गए निबंधों का संग्रह है। उनकी पहली पुस्तक हिंदी साहित्य 20वीं शताब्दी 1930-1940 तक के स्फुट निबंधों का संग्रह है, जिसमें उन्होंने कुछ कवियों और गद्य लेखकों के संबंध में व्यवहारिक समीक्षाएं निबंध के रूप में लिखी हैं, जिनमें साहित्यकारों की अंतर्वृत्तियों का विश्लेषण किया गया है। इसमें हरिऔध, जगन्नाथ दास रत्नाकर, मैथिली शरण गुप्त, प्रसाद, पंत, निराला आदि के संबंध में गंभीर विश्लेषणात्मक नितांत मौलिक समीक्षाएं प्रस्तुत की। इस पुस्तक की भूमिका विज्ञप्ति में अपनी आलोचना चेष्टाओं के संदर्भ में सात समीक्षा सूत्रों का उल्लेख किया है। नंबर एक, रचना में कवि की अंतर्वृत्ति का अध्ययन। नंबर दो, रचना में कवि की मौलिकता, शक्तिमत्ता, सृजन क्षमता का अध्ययन। नंबर तीन, रचना के बाह्य अंगों का अध्ययन। नंबर चार, रचना और रचनाकार के परिवेश और सामाजिक स्थितियों का अध्ययन। नंबर पाँच, प्रेरणा स्रोत। नंबर छः, रचनाकारों के व्यक्तिगत जीवन और रचना पर उसके प्रभाव का अध्ययन। नंबर सात, रचनाकार का जीवन दर्शन। इन समीक्षा सूत्रों से ज्ञात होता है कि समीक्षा को उन्होंने संजीदा रूप में ग्रहण किया। उनकी प्रथम पुस्तक ने श्रेष्ठ समीक्षक के उनके गुणों से भी परिचय कराया।
1931 से 40 तक के प्रसाद के साहित्य पर गंभीर विवेचनात्मक समीक्षाएं प्रकाशित हुईं, जो जयशंकर प्रसाद नामक पुस्तक में संकलित हैं। प्रसाद पर प्रस्तुत अधिकांश आलोचकों की समीक्षाएं इन निबंधों से प्रेरित हैं। यह पुस्तक उनकी समीक्षा पद्धति का अगला पड़ाव है तथा विकास काल भी। प्रेमचंद अपवाद रूप में स्वतंत्र समीक्षा रचना है। 1950 में प्रकाशित आधुनिक साहित्य 20वीं शताब्दी के चौथे दशक के हिंदी साहित्य की प्रगति के समीक्षात्मक विवेचन से संबंधित है। 1955 में प्रकाशित नए साहित्य नए प्रश्न में उनकी समीक्षात्मक दृष्टि को उत्तरोत्तर व्यापकता एवं संयत दृष्टि प्राप्त हो गई। अपनी समीक्षा के प्रारंभ काल में उन्होंने जिन समीक्षा सूत्रों का उल्लेख किया था, यहाँ तक आते आते वे उनकी समीक्षा सूत्र के अनिवार्य अंग बन गए। इस प्रकार वाजपेयी जी इस फुट निबंधों के माध्यम से विश्लेषणात्मक स्वच्छंदतावादी आलोचना की आधुनिक दृष्टि लेकर समीक्षा के क्षेत्र में आए। जैसा कि हम पहले ही जान चुके हैं कि आचार्य वाजपेयी शुक्लोत्तर युग के आलोचक हैं और आचार्य शुक्ल की समीक्षा पद्धति को विकसित करने में उनका बड़ा योगदान है। नया साहित्य नए प्रश्न में वाजपेयी जी लिखते हैं कि जिस नवीन समीक्षा धारा को स्वच्छंदतावादी, सौष्ठववादी, सांस्कृतिक समीक्षा धारा कहा जाता है, यह एक प्रकार से शुक्ल जी के समीक्षा कार्य को आगे बढ़ाने का उपक्रम है। इस नई धारा में वे रामकुमार वर्मा, हजारी प्रसाद द्विवेदी, सुधांशु आदि के साथ स्वयं की गणना करते हैं। लेकिन यह भी तय है कि शुक्ल जी की बंधी बंधाई परिपाटी पर उन्होंने अपने समीक्षा सिद्धांत नहीं तलाशे। आलोचना के क्षेत्र में स्वच्छंदवादी और सौंदर्यवादी आलोचक के रूप में उन्होंने प्रवेश किया। शुक्ल जी की कमियों, तयशुदा सीमाओं की ओर इंगित करते हुए उन्होंने समीक्षा क्षेत्र में नई मान्यताएं प्रस्तुत की और अपनी नव नवोन्मेषशालिनी प्रतिभा का परिचय दिया। विषय पर गहरी पकड़ तथा तीक्ष्ण विश्लेषण क्षमता ने उन्हें विचारशील आलोचक के रूप में स्थापित किया। यही कारण है कि उनके समीक्षा सिद्धांत शुक्ल जी के विरोधी होकर भी उनके पूरक जान पड़ते हैं। हिंदी साहित्य बीसवीं शताब्दी में शुक्ल जी की समीक्षा पद्धति पर विचार करते हुए वे लिखते हैं, साहित्य काव्य अथवा किसी कला कृति की समीक्षा में जो बात सदैव स्मरण रखनी चाहिए, किंतु जिसे शुक्ल जी ने बार बार भुला दिया है, यह है कि हम किसी पूर्व निश्चित दार्शनिक अथवा साहित्यिक सिद्धांत को लेकर उसके आधार पर कला की परख नहीं कर सकते। सभी सिद्धांत सीमित हैं, किंतु कला के लिए कोई सीमा नहीं है, कोई बंधन नहीं है जिसके अंतर्गत आप उसे बांधने की चेष्टा करें। सिर्फ सौंदर्य ही उसकी सीमा या बंधन है, किंतु उस सौंदर्य की परख किन्हीं सुनिश्चित सीमाओं में नहीं की जा सकती है। इस कार्य में उसका व्यापक अध्ययन, उसकी सूक्ष्म सौंदर्य दृष्टि, उसकी सिद्धांत निरपेक्षता ही उसका साथ दे सकती है। सिद्धांत तो उसमें बाधक ही बन सकते हैं। छायावाद के सहृदय समीक्षक के रूप में वाजपेयी जी हिंदी समीक्षा में आए। शुक्लयुगीन समीक्षा के परंपरागत मानदंडों की नाप में छायावाद अपनी योग्यता साबित न कर सका। अतः स्वयं छायावादी कवियों ने शैलीकृत डिफेंस ऑफ पोइट्री से प्रेरित होकर आलोचक की भूमिका संभाल अपनी कविता की वकालत की। लेकिन ये कवि कवि सुलभ भावुकता के रहते छायावादी कविता का सुदृढ़ दर्शन प्रस्तुत नहीं कर सके। ऐसी कठिन स्थिति में छायावाद को अपना समर्थ, सहृदय और आधुनिक समीक्षा हेतु अपेक्षित विश्लेषण क्षमता से संपन्न आलोचक Nand dulare Vaajpeyee के रूप में मिला। प्रसाद, निराला और पंत पर पृथक पृथक निबंध लिखकर उन्होंने प्रसाद काव्य की मानवीय भूमि, निराला काव्य का बुद्धि तत्व और पंत काव्य के कल्पना प्राचुर्य को रेखांकित करते हुए उन्हें छायावाद की वृहद त्रयी घोषित किया। इस प्रकार वाजपेयी जी के सबल समर्थन ने एक और कुंठित होते छायावादी कवियों को आश्वस्त किया तो दूसरी ओर छायावादी काव्य की नूतन कल्पना छवियां, सौंदर्य मूलक जीवन दर्शन, अभिनव भाषा, बहुआयामी शिल्प ने उस काव्य विशेष के प्रति उन्हें लुब्ध कर उनकी समीक्षा दृष्टि को नए मानदंड और नई दिशा दी। अर्थात समीक्षा के क्षेत्र में उनके योगदान से छायावाद को हिंदी साहित्य में यथोचित मूल्यांकन प्राप्त हुआ तो छायावादी काव्य सौंदर्य के जादू ने वाजपेयी जी की समीक्षा दृष्टि को मांझ दिया, निखार दिया। छायावादी कवियों की स्वच्छंदता और रहस्यात्मकता की भावना तथा उनकी अभिव्यंजना शैली अंग्रेजी की रोमांटिक कविता से किसी न किसी रूप में प्रभावित थी।
अतः छायावादी कविता के आलोचकों के लिए रोमांटिक कविता के आलोचकों के मतों का अध्ययन आवश्यक था और वाजपेयी जी ने इस कार्य को ईमानदारी से किया। रोमांटिक आलोचना के प्रभाव से ही उन्होंने काव्य में अलौकिक प्रेरणा एवं कल्पना की सहज उड़ान को आवश्यक माना। इसलिए वे कह सके कि साहित्य का मूल धर्म सौंदर्य है और साहित्य का सौंदर्य ही साहित्य का लक्ष्य है। यहाँ वे पश्चिम विचारधारा के साथ भारतीय चिंतन को जोड़ते हुए एक कदम और आगे जाकर कहते हैं कि सौंदर्य जन्य आनंद मूलतः साहित्य का लक्ष्य है। भारतीय और पाश्चात्य समीक्षा के सामंजस्य का यह बिंदु वाजपेयी जी की समीक्षा का वैशिष्ट्य है। उनकी समीक्षा पद्धति जिस आधुनिकता और नवीनता का आग्रह लेकर चली, उसकी अनिवार्य शर्त थी नए युग के लिए अनुपयुक्त परंपरागत सिद्धांतों का निर्मम विरोध और साथ ही युग की आवश्यकता को समझते हुए विश्व की समस्त उपयोगी चिंतन धाराओं का स्वीकरण। आधुनिक होते हुए भी वाजपेयी जी की समीक्षा पद्धति व्यवहारिक है। वे साहित्य में भावात्मक निष्पत्ति और रूपात्मक सौंदर्य दोनों को समान महत्व देते हुए कहते हैं, काव्य के दोनों पक्षों का, कवि की संवेदना और उसकी अभिव्यक्ति का समन्वित विवेचन ही काव्य समीक्षा के लिए उपादेय हो सकता है। छायावादी कविता की सृजन प्रेरणा आनंद है और वही उसका साध्य भी है। छायावादी काव्य में अनुस्यूत आह्लाद को वाजपेयी जी के संवेदनशील हृदय ने पहचाना और कवि की इस अनुभूति के साथ तादात्म्य स्थापित किया। गंभीर चिंतन एवं विश्लेषण क्षमता के धनी वाजपेयी जी ने उस आह्लादित सौंदर्य को उद्घाटित कर पाठक को भी आह्लादित करने का प्रयास किया। छायावाद के प्रेरक तत्व सूक्ष्म सौंदर्य, आत्माभिव्यंजन, सर्वात्मवाद की स्वच्छंद अनुभूति के आकलन हेतु आचार्य शुक्ल की रसवादी और लोकहितवादी समीक्षा पद्धति वाजपेयी जी को पूर्ण नहीं जान पड़ी। अतः अपने सौंदर्यवादी साहित्यिक सिद्धांत को उन्होंने अपने चिंतन एवं विश्लेषण का आधार बनाया। सौंदर्य की महत्ता को दृष्टिगत रखते हुए वे कहते हैं, सौंदर्य ही चेतना है, चेतना ही जीवन है, अतएव काव्य कला का उद्देश्य सौंदर्य का उन्मेष करना है।
सौंदर्य अनुभूति को वे काव्य की प्रेरणा और सौंदर्य अभिव्यक्ति को काव्य का प्रयोजन मानते हैं। हालांकि आचार्य शुक्ल भी जीवन सौंदर्य और काव्य सौंदर्य को अभिन्न कहते हैं, लेकिन उसके मूल में उनकी काव्य कसौटी नीतिवाद है। उनके अनुसार लोकहितकारी आदर्श, चरित्रों के निर्माण, प्रकृति के सुंदर असुंदर रूपों की संश्लिष्ट योजना और लोकानुरंजन और लोक मंगलकारी भावों के चित्रण में ही काव्य का सौंदर्य निहित है। लेकिन सौंदर्य का यह सीमित रूप वाजपेयी जी को स्वीकार्य नहीं है। वे सौंदर्य को व्यापक जीवन धारा का सौंदर्य कहते हैं, जो लौकिक और अध्यात्म, स्थूल और सूक्ष्म, बाह्य और आंतरिक, व्यष्टि और समष्टि, अभ्यास और प्रतिभा, शास्त्र ज्ञान और अंतर्दृष्टि सबकी संश्लिष्ट चेतना है। प्रसाद जी सौंदर्य को आत्मा की संकल्पात्मक अनुभूति का चारुत्व मानते हैं और सौंदर्य संबंधी यही व्यापक धारणा हम वाजपेयी जी में देखते हैं। यही कारण है कि वाजपेयी जी आधुनिक काव्य के मूल्यांकन हेतु परंपरा परंपरागत आदर्शों की स्केल पर आश्रित नहीं रहना चाहते। संस्कृत के सभी साहित्यिक संप्रदायों को वे समीक्षा हेतु सार्वदेशिक और सार्वकालिक उपयुक्त प्रतिमान के रूप में स्वीकार नहीं कर पाते। उनके अनुसार रस सिद्धांत हो चाहे ध्वनि सिद्धांत, लेकिन काव्य सौंदर्य को पहचानने में व्यवहारिक स्तर पर वे अधिक सहायक नहीं होते और न ही इन्हें आधार बनाकर सत्काव्य और असत्काव्य की विभाजक रेखा खींची जा सकती है। हालांकि रस का स्पष्ट खंडन उन्होंने नहीं किया। आधुनिक काव्य में द्विवेदी युग उन्हें आकृष्ट नहीं कर सका। उस युग विशेष की इतिवृत्तात्मकता, साधारण कथन और उनके काव्य रसिक आलोचक को प्रभावित नहीं कर सका। रत्नाकर जी पर 11 पृष्ठ के समीक्षात्मक निबंध में वाजपेयी जी ने उनके कवि व्यक्तित्व एवं काव्य वैशिष्ट्य को युग चेतना के संदर्भ में विश्लेषित किया। उनके अनुसार सूर तुलसी से प्रारंभ होने वाली हिंदी की क्लासिक परंपरा के रत्नाकर जी अंतिम कवि हैं और आधुनिक युग के प्राचीन परंपरा वाले क्लासिक कवियों में उनका शीर्ष स्थान है, लेकिन उनके काव्य को वे उत्कृष्ट श्रेणी में नहीं रखते क्योंकि वहाँ उन्हें मौलिकता एवं अनिवार्यता का अभाव दिखता है। गुप्त जी पर प्रस्तुत उनकी समीक्षा खरी, निष्पक्ष और गंभीर विवेचनापूर्ण है।
आधुनिक हिंदी के प्रथम कृति कवि के रूप में वे उन्हें स्वीकारते हैं, लेकिन साकेत के महाकाव्य की उत्कृष्ट रूप और प्रबंध कौशल की न्यूनताओं की ओर भी वे इंगित करते हैं। साकेत की रुआसी अभिव्यक्तियाँ उनकी संवेदनशील चेतना को छू नहीं सकी। महावीर प्रसाद द्विवेदी के भाषा परिष्कार के वे हिमायती हैं, लेकिन उनके रचनात्मक साहित्य को उन्होंने साधारण कोटि का माना है। प्रेमचंद का लीक से बंधा आदर्शवाद भी उनके लिए प्रशंसनीय नहीं रहा। अति स्थूल भौतिकतावादी आदर्शवाद से लबरेज प्रेमचंद के उपन्यासों में वे कलात्मकता का अभाव देखते हैं। हालाँकि वे मानते हैं कि प्रेमचंद का आदर्श कोरा नहीं है, अतीत से प्रेरित नहीं है, उनका आदर्शवाद राजनैतिक है, सामयिक है। यहाँ जिस सूक्ष्म गंभीर जीवन दर्शन का अभाव है उसे इंगित करते हुए वे कहते हैं, मूल तत्व यह है कि प्रेमचंद का कोई स्वतंत्र स्वानुभूत दर्शन नहीं है, केवल सामयिकता का आदर्श है। काव्य में उन्होंने सौंदर्य अनुसंधान किया है और उसे जीवन चेतना से अभिन्न जाना है, लेकिन गद्य साहित्य में मुख्यतः वे मूल जीवन चेतना, सामाजिक प्रभाव तथा उसके परिदृश्य का आकलन करते हैं। जैनेन्द्र और अज्ञेय के कथा साहित्य तथा अश्क जी के नाटकों का विवेचन उन्होंने इन मानदंडों के आधार पर किया है। आचार्य वाजपेयी के अनुसार समीक्षा एक विज्ञान है, इसीलिए आधुनिक वैज्ञानिक पद्धतियां उन्हें आकृष्ट करती हैं। इस स्तर पर वे भारतीय समीक्षा सिद्धांत और पाश्चात्य समीक्षा सिद्धांत की विभाजक रेखा नहीं खींचना चाहते, क्योंकि जब समीक्षा एक विज्ञान है तो तय है कि उसके सिद्धांत सार्वदेशिक हैं। यही कारण है कि वाजपेयी जी समीक्षा के क्षेत्र में व्यापकता और औदात्य का आग्रह करते हुए समाजशास्त्र, मनोविज्ञान, मनोविश्लेषण शास्त्र, सौंदर्य शास्त्र आदि की उपलब्धियों का उपयोग समीक्षा क्षेत्र में अनिवार्य मानते हैं। उनकी साहित्यिक मान्यताएं पाश्चात्य समीक्षा सिद्धांतों से प्रभावित थीं और इस संदर्भ में आचार्य शुक्ल के समीक्षा विवेचन की सीमाओं को अच्छी तरह देख सके, दिखा सके। हिंदी साहित्य बीसवीं शताब्दी में शुक्ल जी की समीक्षा पद्धति का आकलन करते हुए वह कहते हैं, शुक्ल जी क्रॉचे के अभिव्यंजनावाद का विरोध करते हैं और कला के लिए कला के सिद्धांत की खिल्ली उड़ाते हैं, जबकि क्रॉचे और ब्रैडले जैसे कलावादियों ने अभिव्यंजना या कलावाद के मूल में उत्कृष्टतम मानसिक तत्व और प्रतिभा का अध्याहार कर दिया है।
वाजपेयी जी का आलोचनात्मक व्यक्तित्व विकसनशील रहा है। 1940 के बाद उनकी आलोचना का स्वर कुछ बदला सा लगता है। 1950 में प्रकाशित कामायनी विवेचन में उन्होंने कामायनी का मूल्यांकन भारतीय शास्त्रीय सिद्धांतों के आधार पर किया है। यहाँ रसवाद का आग्रह भी दिखाई पड़ता है। कामायनी पर उनकी समीक्षा हिंदी की उल्लेख्य समीक्षाओं में से है। कामायनी के मानवतावादी जीवन दर्शन की ओर पहले पहल वाजपेयी जी ने ध्यान आकृष्ट किया। हिंदी जगत को निराला जी की सच्ची काव्य प्रतिभा से परिचित कराने का श्रेय भी वाजपेयी जी की समीक्षा को है। निराला जी को वे हिंदी के प्रथम दार्शनिक एवं सचेत कलाकार मानते हैं। Nand dulare Vaajpeyee शुक्लोत्तर युगीन समीक्षा के प्रतिनिधि समीक्षक हैं। उनकी समीक्षा ने नई उष्मा और नई तेजस्विता तेजस्विता का परिचय दिया है। समीक्षा के क्षेत्र में वे ऐसे स्थापित आलोचक हैं जो तथ्यों से नवीन निष्कर्ष निकालते हैं और अपनी सार ग्रहणी प्रज्ञा द्वारा काव्य की अंतरात्मा को पहचान लेते हैं। अतः उनकी समीक्षा का महत्व अल्पकालीन न होकर स्थायी है।